दर्शकों नमस्कार। दर्शकों आज हम बात करते हैं सुगंधित खूबसूरत सुंदर फूलों वाले वृक्ष के बारे में, चंपा के बारे में। और चंपा के बारे में ये कहा जाता है कि ये इसके जो फूल हैं वो पूजा के लिए काम में आते हैं, वातावरण को ये शुद्ध करता है। वास्तु की दृष्टि से अगर हम देखें तो ये सौभाग्य का प्रतीक है, माना जाता है। इनके फूलों से तेल निकाला जाता है, इनके फूलों से इत्र बनाया जाता है, अरोमा थेरेपी में इसका बढ़ चढ़कर उपयोग किया जाता है। चंपा के फूल को कामदेव के जो पांच फूल हैं उनमें से एक माना जाता है। इसकी सुगंध जो होती है बेहद मनमोहक होती है। चंपा को टेंपल फ्लावर भी कहा जाता है। और अगर हम इसका साइंटिफिक नेम के बारे में बात करें तो प्लूमेरिया अल्बा के नाम से ये जाना जाता है। चंपा एक उष्णकटिबंधीय पौधा है जो कि जिसके वो नम हवा और तेज़ गर्मी की आवश्यकता होती है। और ये इसमें जो फूल आते हैं वो गर्मियों में आते हैं। इसके जो पत्ते होते हैं हरे रंग के होते हैं और इसकी जो पत्ती की साइज़ है वो लगभग एक फुट तक हो जाती है। पर्णपाती वृक्ष है, सर्दियों में इसके पत्ते गिर जाते हैं। इस पौधे की हाइट के बारे में बात करें तो ये 15 से 25 फुट तक इसकी हाइट देखी जा सकती है। और अगर आप इसको चाहें तो प्रून करके भी इसको छोटा भी रख सकते हैं। इसको पॉटेड प्लांट के अंदर भी लगाया जा के रूप में भी लगाया जा सकता है। एक बार अगर आप पौधा ले आए तो आप उस पौधे का मल्टीप्लिकेशन जो है अपने यहाँ पर भी कर सकते हैं। ये कटिंग के द्वारा प्रोपोगेट किया जाता है, तैयार किया जाता है, नए पौधे तैयार किए जा सकते हैं। खुले आसमान में सूरज की किरणों के नीचे ये काफ़ी अच्छा बढ़ता है। जो जगह पानी का भराव होता है वो जगह इसके लिए उपयुक्त नहीं होती है। वहाँ यहाँ उस जगह पर इसकी जड़ों में और तने में गलन की समस्या आ जाती है। चंपा के वृक्ष को जो है पार्क में लगाया जा सकता है, घर के आसपास पार्किंग जो है स्थान जहाँ पे है वहाँ पे लगाया जा सकता है, सजावटी वृक्ष के रूप में लगाया जा सकता है। ये एक तरह का श्रब या छोटा ट्री भी हम कह सकते हैं इसको। आमतौर पर अगर आप देखेंगे तो जो चंपा के फूल होते हैं उनके ऊपर मधुमक्खियाँ नहीं पाई जाती, नहीं बैठती हैं, क्योंकि उसमें पराग नहीं होता। अंत में मैं कहूँगा कि चंपा का जो वृक्ष है या जो श्रब है बहुत ही सुंदर और सजावटी पौधा है। इसके सुंदर फूल आते हैं, खुशबूदार, मनमोहक। इसको अपने घर के आसपास, पार्कों में, सड़क के किनारे, मीडियन में स्थान प्रदान करें। अगर आपके आसपास लगा हुआ है तो आप अपने अनुभव हमसे साझा कर सकते हैं, और अगर नहीं लगा रखा तो आप इसे स्थान देवें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।